साथियों नमस्कार। गद्य शिक्षण श्रृंखला में आपका स्वागत है। इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम फणीश्वरनाथ रेणु और उनकी कहानी संवदिया पर चर्चा करेंगे। फणीश्वरनाथ रेणु की यह कहानी संवदिया NCERT की कक्षा बारह की हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित है। कहानी से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा के लिए आज हमारे बीच विषय विशेषज्ञ के रूप में उपस्थित हैं डॉक्टर बीरपाल सिंह। डॉक्टर बीरपाल सिंह महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में अध्यापनरत हैं। अपने शिक्षण के द्वारा भाषा साहित्य शिक्षण के क्षेत्र में उनका विशिष्ट नाम है। उनसे बातचीत कर रहे हैं डॉक्टर सूरज बहादुर थापा। डॉक्टर सूरज बहादुर थापा लखनऊ विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग में अध्यापनरत हैं। भाषा साहित्य शिक्षण के क्षेत्र में उनका विशिष्ट नाम है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
साथियों नमस्कार। आज हम हिंदी के सुप्रसिद्ध कहानीकार फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी संवदिया पर चर्चा करने के लिए एकत्रित हुए हैं। इस चर्चा के लिए मैं डॉक्टर बीरपाल सिंह का स्वागत करता हूँ। डॉक्टर साहब, इसके पहले कि हम संवदिया कहानी पर चर्चा करें, विद्यार्थियों को इस कहानी को ठीक से समझने के लिए फणीश्वर नाथ रेणु जी की एक संक्षिप्त परिचय देने का कष्ट करें।
नमस्कार। डॉक्टर साहब, फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म 4 मार्च 1921 को पूर्णिया ज़िले के औराई हिंगना नामक गाँव में हुआ था। रेणु आंचलिक कथाकार के रूप में जाने जाते हैं। आज़ादी के बाद स्वाधीन भारत में, नेहरू के भारत में रेणु ने गांधी के मूल्यों के साथ अपनी कलम चलाई। ग्रामीण भारत के चितेरे के रूप में रेणु जाने जाते हैं। रेणु का प्रमुख उपन्यास मैला आंचल, जिसने रेणु को साहित्य जगत में ख्याति दिलाई। रेणु ने बहुत मार्मिक कहानियाँ लिखी, जिनमें ठुमरी, तीसरी कसम उर्फ़ मारे गए गुलफाम और साथ ही साथ ऋण जल, धन जल जैसा यात्रा वृत्तांत रिपोर्ताज भी रेणु ने लिखा।
जी। बहुत सुंदर। जी।
रेणु ने अपनी कलम विविध क्षेत्रों में चलाई। बावजूद इसके रेणु को आंचलिक कथाकार के नाम से ही विशेष रूप से जाना जाता है।
उनके उपन्यासों में, कहानियों में भारतीय ग्रामीण जीवन पूरी सजगता के साथ, पूरे सृजन क्षमता के साथ उभर कर सामने आता है। तीसरी कसम उर्फ मारे गए गुलफाम पर फिल्म भी बनी। इसके साथ ही साथ उन्होंने हिंदी के रिपोर्ताज और हिंदी के अन्य कथेतर गद्य विधाओं में भी अपनी कलम चलाई। आज जिस कहानी की चर्चा करने जा रहे हैं उस कहानी का शीर्षक है संवदिया। संवदिया कहते हैं संदेश वाहक को, जो व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान तक, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के पास संदेश लेकर जाता है।
जी।
संदेश भारत में, और भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व साहित्य में बहुत ही प्राचीन परंपरा रही है।
जी। जी जी।
आपको याद होगा कि भारत में एक प्रमुख कथा राम कथा है, उसमें हनुमान जी सीता जी के पास लंका में संदेश लेकर जाते हैं।
जी जी।
संदेश पक्षियों के माध्यम से, व्यक्तियों के माध्यम से, बादलों के माध्यम से, हवाओं के माध्यम से, मेघदूत आपने जरूर पढ़ा होगा, मेघदूत में बादलों के माध्यम से संदेश की है।
जी। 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 बिल्कुल।
रेणु ने इन सब बातों से अलग संदेश ले जाने वाले व्यक्ति की पीड़ा को इस कहानी में चित्रित किया है।
जी। जी। डॉक्टर साहब, रेणु के बारे में आपने बताया कि रेणु ग्रामीण जीवन की पटकथा के ऊपर अपनी बात रखते हैं और वहाँ के जीवन के यथार्थ को बहुत मार्मिकता के साथ स्थापित करते हैं।
जी जी।
मैं ये आपसे जानना चाहता हूँ कि इस कहानी में उन्होंने ग्रामीण जीवन की जो यथार्थ दृष्टि है, ग्रामीण जीवन का जो कष्ट है, ग्रामीण जीवन का जो विघटन है, इसको वो किस तरह से इस कहानी में प्रस्तुत कर रहे हैं?
जी। जी। डॉक्टर साहब, रेणु ग्रामीण जीवन के ही कथाकार नहीं है, अपितु देखेंगे संवदिया के माध्यम से तो आधुनिक बदलते हुए समाज और यांत्रिक होते हुए समाज और आधुनिक संचार साधनों के विरुद्ध मनुष्यता और मानवता की रक्षा के लिए इस कहानी में अपनी कलम चलाते हैं।
जी। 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 बहुत अच्छे।
आज के यांत्रिक दौर में, सूचना क्रांति के दौर में संवाद पहुंचाने में संवेदनाओं का स्थान गौड़ होता जा रहा है।
जी। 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 जी।
संवदिया कहानी के माध्यम से बड़ी बहू जो बहुत संपन्न है उनके पति गुजर जाते हैं।
जी। जी। हम्म।
उसके बाद तीन उनके देवर हैं वो उनसे अलग होकर शहर में रहने चले जाते हैं।
जी।
बड़ी बहू बहुत संपन्न है अपने मायके से भी संपन्न है और ग्रामीण वातावरण की कहानी है तो रेणु ने दिखाया है कि उस संपन्नता में एक दुर्घटना घटती है उनके पति की मृत्यु हो जाती है।
जी। जी। जी।
मृत्यु के बाद एक अकेली स्त्री का गांव में रहना और जो इतनी साधन संपन्न है वो विपन्न हो जाती है।
जी। जी। जी।
उनके तीनों देवर उनकी संपत्ति में बंटवारा हो जाता है।
जी।
बंटवारे के साथ ही उनके ऊपर तमाम दुख तमाम कष्ट तमाम पीड़ाएं सर पर सवार हो जाती।
जी।
बड़ी बहू जो पूरे गांव को चलाती थी उनके यहाँ ढेर सारे नौकर चाकर रहते थे और लगभग आधा गांव बड़ी बहू के संपन्नता से संपन्न था। जब शहर देवर चले जाते हैं तो सिर्फ वो जायदाद में जो बंटवारा हुआ है फसल के समय आते हैं, आम के समय आते हैं या धान के समय आते हैं और बंटवारा लेकर शहर में चले जाते हैं। बड़ी बहू का कोई ख्याल नहीं करता है। दुर्गति के दिन इतने आ जाते हैं कि वो साग और बथुआ बथुआ आप जानते होंगे गांव में जानवर भी खाते हैं और उसको मनुष्य भी गरीबी के दौर में खाते हैं। संपन्न लोग उसका सेवन नहीं करते। बड़ी बहू उस बथुए के साग को उबाल कर खाती है। एक समय ऐसा आता है जब वो जीवन से टूट जाती है, संघर्ष करने की क्षमता नहीं रहती है, तो वो संवदिया जिसका नाम है हरगोविंद उसको बुलाती हैं और एक संदेश देती हैं कि मेरी माँ को ये कहना जाके कि अब आपकी बड़ी बेटी इकलौती बेटी है। बड़ी बहू यहाँ पर चूँकि वो बड़ी थी चार बहुओं में, इसलिए बड़ी बहू कहते हैं, लेकिन वो इकलौती थी। इकलौती बेटी अपने आप में लाडली होती है और माँ उनकी जीवित है। तो वो डॉक्टर साहब कहती हैं कि भगवान का सहारा तो उठ गया, लेकिन अभी माँ मेरी जिंदा है, माँ संपन्न है, तो मेरे भाइयों से कहना, माँ को संदेश देना कि मुझे ले जाएं, क्योंकि अब मैं यहाँ किसके लिए जीऊँ। उनके पति मर गए हैं।
और उनको कोई कर्ज नहीं दे रहा है। गाँव में जब तक पुरुष है तब तक स्त्री धनहीन होते हुए भी संपन्न है। ये भारतीय ग्रामीण व्यवस्था की बहुत बड़ी आज भी सच्चाई है।
तो इस, इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि जब संयुक्त परिवार का विघटन होता है तो उस विघटन की सबसे ज़्यादा मार अगर किसी पर पड़ती है तो स्त्री पर पड़ती है।
जी। जी जी।
और बड़की बहुरिया इसका सीधा जीता जागता उदाहरण है।
जी।
तो जो बड़की बहुरिया का एक जीवन संघर्ष है, वो भारतीय व्यवस्था में हमारी जो स्त्रियाँ हैं उनके जीवन के कष्ट को और संघर्ष को रूपायित करती हैं।
जी। जी।
जरा इसे और स्पष्ट करके आप कहानी के संदर्भ में रखें तो बड़ा अच्छा होगा।
जी डॉक्टर साहब, बड़की बहुरिया यानी बड़ी बहू, उस कहानी में रेणु ने उनको बड़ी बहू कहा है क्योंकि वो घर में सबसे बड़ी हैं।
जी।
उसके माध्यम से न सिर्फ आ, अकेली स्त्री की पीड़ा, एक संपन्न स्त्री या संपन्न घर जब विपन्नता की स्थिति में होता है तब उसकी स्थिति क्या होती है, एक इस बात को दिखाया है। दूसरे इस बात की ओर इशारा रेणु ने बहुत खूबसूरती के साथ किया है कि एक स्त्री जिसका पति अकाल मृत्यु उनकी हो जाती है, पति के अभाव में भारतीय ग्रामीण जीवन में किस किस तरीके के संघर्ष झेलने पड़ते हैं। साथ ही संयुक्त परिवार का टूटना, आज पूरे दुनिया में संयुक्त परिवार टूट रहे हैं। भारत तो की जो परिवार की इकाई है वो संयुक्त परिवार ही रही है। संयुक्त परिवार का विकल्प क्या होगा? जब संयुक्त परिवार टूट रहा है तो रेणु ने, रेणु चूंकि भविष्य के लेखक हैं, भविष्य की चिंता रेणु के लेखन में समाहित है, तो ग्रामीण व्यवस्था में जब सामूहिक परिवार थे, संयुक्त परिवार थे, जो खुशहाली थी, जो खुशहाली के साथ जो संपन्नता थी, वो टूटने से और ग्रामीण व्यवस्था से जो शहरीकरण की तरफ लोग भाग रहे हैं, क्योंकि तीनों देवर उनके शहर में आ जाते हैं और उनकी तीनों जो देवरों की पत्नियां हैं वो भी बड़की बहू की तरफ कोई भी नज़र उठा के नहीं देखते। रेणु कहते हैं जब से वो बंटवारे के बाद शहर में गए हैं, किसी ने बड़की बहू की तरफ नज़र उठा के नहीं देखा। बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने ये बताया है कि कैसे अकेलापन और विपन्नता और बिना पति के स्त्री का गांव में रहना। इसके साथ एक और महत्वपूर्ण जुड़ा हुआ सवाल रेणु ने बहुत अच्छी तरीके से उठाया है कि बहू तो बड़की बहू संपन्न थी, तो उनके हृदय में अभी भी मानसिकता में वही बड़प्पन है।
वही बड़ा भाव है, वही बड़ा संदेश है, गाँव के प्रति वही लगाव है, लेकिन अर्थाभाव में, चूँकि अर्थ के बिना सब कुछ व्यर्थ है, उनकी ये स्थिति हो जाती है कि जिस गाँव में उनके घर से आधे लोगों का पेट चलता था, वो लोग भी बड़की बहू के प्रति उपेक्षा का भाव रखने लगते हैं। बड़े ड्रामेटिक चेंज के साथ रेणु ने एक समदिया जिसका नाम है हरगोविंद, उसको इस कहानी में लाया है। और डॉक्टर साहब, समदिया हरगोविंद जो है उसको गाँव में अच्छी तरीके से नहीं देखा जाता है। संदेश वाहक जो संवदिया हुआ करते थे उनके बारे में ये मान्यता सामान्यता गाँव में रहती है कि ये निठल्ले, कामचोर और खाने वाले लोग, यानी एक भी स्त्री यदि हंस के बोल दे तो उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते। ऐसा हरगोविंद जो कायर है, निठल्ला है, जिसकी गाँव में बहुत अच्छी प्रतिष्ठा नहीं है, क्योंकि उसका पेशा यही माना जाता है कि ये पेटू होते हैं, खाने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते रहते, संदेश पहुंचाते रहते। उस हरगोविंद में ड्रामेटिक चेंज होता है, यानी कायांतरण होता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है। रेणु बड़ी खूबसूरती से दिखाते हैं और बताते हैं कि बड़ी बहू की पीड़ा, यानी उनके देवर और उनकी पत्नियाँ नहीं जिस शिद्दत से महसूस करती हैं, वो हरगोविंद महसूस करता है। और उसका व्यवसाय है एक स्थान से दूसरे स्थान तक, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक संदेश पहुंचाना, लेकिन वो उस संदेश को नहीं पहुंचाता है और वो बड़ी बहू की मां से झूठ बोलता है। झूठ इसलिए बोलता है कि वो गाँव की इज्जत और गाँव का सम्मान बड़ी बहू के रूप में देखता है, देखना चाहता है। वो ये मानता है कि बड़ू, बड़ी बहू की संपन्नता से पूरे गाँव की संपन्नता थी, यानी पुरानी परंपराओं को, पुरानी व्यवस्था को बचाए और बनाए रखना चाहता है।
तो कहने का तात्पर्य यह है कि हरगोविंद मनुष्य का एक मनुष्य से जो स्वस्थ रिश्ता हो सकता है या होना चाहिए, इसको केंद्र में रखते हुए उसकी माँ से उसका संवाद देता नहीं है और वह चाहता है कि बड़की बहुरिया एक माँ के रूप में गाँव में बनी रहे।
जी, जी,
इसके पीछे डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाहता हूँ कि वो जो हृदय परिवर्तन होता है, इसका कारण सिर्फ यही है कि गांव की इज्जत बचानी है, या वह उसको अपने एक माँ के रूप में भी देखता है, जैसा कि उसमें एक संवाद है कि तुम यहीं रहो, तुम मेरी माँ की जैसी हो।
जी, जी जी जी
तो ये जो हृदय परिवर्तन होता है, ये एक आदर्शवादी है या एक सहज मानवीय रिश्ते में भी इस तरह के परिवर्तन हो सकते हैं?
जी।
आप क्या सोचते हैं?
डॉक्टर साहब, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि रेणु पर गांधी का बहुत प्रभाव था और गांधी हृदय परिवर्तन के लिए जाने जाते थे।
जी।
हिंदी साहित्य में न सिर्फ रेणु ने बल्कि मैथिली शरण गुप्त ने, अन्य जितने बड़े बड़े साहित्यकार उस दौर में थे, महान कथाकार प्रेमचंद में भी, और आप देखेंगे कविता में भी, नाटक में भी, उपन्यास में भी, निबंधों में भी महात्मा गांधी का बहुत प्रभाव रहा है। रेणु गांधी से प्रभावित थे। उनका उपन्यास, महान उपन्यास मैला आंचल, उसमें भी हृदय परिवर्तन और बावन दास जो करेक्टर है वो गांधीवादी चरित्र है।
बिल्कुल।
और रेणु जिस जगह से थे, बिहार से थे, पूर्णिया से थे, गांधी का प्रभाव बहुत अधिक था। आपको मालूम होना चाहिए, भारत छोड़ो आंदोलन में 1942 में रेणु स्वयं गांधी के साथ और गांधी विचार के साथ और गांधी आंदोलन के साथ, जनता के साथ, साहित्य लेखन के साथ कूद पड़े थे। नेपाल की राणाशाही के भी विरोध में रेणु रहे थे। तो रेणु सिर्फ हृदय परिवर्तन ये कथा में प्रस्तुत आदर्श के कारण नहीं, रेणु जीवन के कथाकार है, जीवन संग्राम के कथाकार है।
बिल्कुल।
तो ये हृदय परिवर्तन और गांधीवाद और ये जो आप आदर्शवाद कह रहे हैं, उनके जीवन का अंग है और उनके पात्रों का अंग है, उनके अंचल का अंग है, उनके गांव के जन समाज का अंग है। भारत के गांव में आज भी संवेदना जीवित है। मुकाबले शहर के बड़ी खूबसूरती से उन तीनों भाइयों को और तीनों जो देवर हैं उनके और उनकी पत्नियां शहर रेणु भेजते हैं।
तो डॉक्टर साहब, आप ये कहना चाहते हैं कि इस कहानी में मूल रूप से मानवीय रिश्ते की खूबसूरती की अभिव्यक्ति हुई है और इसमें जो अपने हैं वो बेगाने हो जाते हैं और जो बेगाने हैं वो अपने हो जाते हैं। यही हमारे समाज की खूबसूरती है कि एक जगह कहीं टूटता है तो दूसरा आकर के जुड़ जाता है। इस पर आपका क्या मत है?
डॉक्टर साहब, हर गोविंद जो संदेश वाहक है, जो संवदिया है, वो बड़ी बहुरिया की पीड़ा को अपनी पीड़ा मान लेता है। जब बड़ी बहू संदेश के लिए बुलाती हैं तो वो कहता है कि आज़ादी के बाद डाकघर खुल गए हैं, अब संवदिया की क्या ज़रूरत।
क्यों बुलाया है? वो हवेली में जाता है और बड़ी बहू के पास जाता है तो बड़ी बहू बहुत ही दर्द के साथ, बहुत ही पीड़ा के साथ उसको कहती है कि मेरी माँ को ये संदेश देना कि मुझे अब अपने पास बुला लें। मैं भाइयों की नौकरी करूँगी और उनका सब कुछ कहा मानूँगी। यहाँ किसके लिए अब मैं जीऊँ? अब और जिया जाता नहीं। और कहना कि साथ ही मेरे भाई आ जाएँ आपके। क्योंकि हर गोविंद जब जाता है तो उसके पहले ही मोदियाइन जो है वहाँ की गाँव की दुकानदार, वो कर्ज का उधार जो लिया था बड़ी बहू ने, वो मांगने आती है। डॉक्टर साहब, भारतीय गाँवों में व्यवस्था आज भी कर्ज पर आधारित है। आज़ादी के इतने दिनों बाद भी एक कर्ज से जीवन, बिना पति के जीवन, भाइयों की, देवरानियों की बेमुरौवती और एक संपन्नता के बाद विपन्नता की स्थिति में भाव तो है, हृदय भी है, लेकिन अर्थ नहीं है। ऐसी स्थिति में रेणु बताते हैं कि जिए तो कैसे जिए। इस पीड़ा को हर गोविंद लेके जाता है। सिर्फ़ बड़ी बहू का ही करेक्टर नहीं रेणु रच रहे थे। बड़ी बहू के माध्यम से एक निठल्ले, एक कायर व्यक्ति के बारे में जो धारणा थी समझ, उसमें कायांतरण करते हैं, उसके जीवन को भी परिवर्तन करते हैं रेणु। और वो जाता है, वहाँ पूछती हैं उनकी माँ कि क्या संदेश है, तो वो कहता है मैं तो पड़ोस के गाँव में आया था, सोचा आपके भी दर्शन करते चलूं, जबकि ऐसा नहीं था। रास्ते में वो रेल से आता है, पाँच रुपए बड़ी बहू देती हैं, गंदा नोट अपने आंचल से निकाल के, वही मात्र पाँच रुपए कुल पूंजी थी। बड़ी बहू कहती है माँ से मांग लेना वापसी का किराया। वो पीड़ा में आता है कि मैं इस संवाद को कैसे कहूँगा, क्या बड़ी बहू जहाँ रोई थी वहाँ मुझे भी रोना है। जिस करुण रस के साथ उन्होंने ये संवाद दिया है, मैं कैसे प्रस्तुत करूँगा। ये पीड़ा वो स्वयं भोगते हुए आता है। उसके बाद वो संदेश नहीं देता। खाना खाने जब वो शाम को बैठता है, इतने दिव्य व्यंजन उसके सामने परोसे जाते हैं, बड़ी बहू का चेहरा सामने आ जाता है। ये डॉक्टर साहब रेणु ही कर सकते हैं। और वो खाना नहीं खाता है, झूठ बोलता है कि मैंने खाना खा लिया है, बहुत कुछ तो खा लिया है। उसको याद आता है कि बड़ी बहू बथुआ का साग उबाल रही होंगी, वो भोजन नहीं करता है।
और सारी रात वहाँ वो जागता है, इसी उधेड़ बुन में रहता है, बेचैनी में रहता है, पीड़ा में रहता है, लगभग मुक्तिबोध की तरह। दिल है बेचैन, कहाँ जाऊँ दिल्ली या उज्जैन। ये बेचैनी रहती है और सुबह वो कहता है कि मैं जा रहा हूँ। तो माँ उनकी कहती हैं कि नहीं, अभी तो आए हो, दो तीन दिन रुको। वो कहता है नहीं, बहुत काम है, मैं जा रहा हूँ। पैसे भी, फिर वो कहती कोई संदेश तो नहीं, कहता है दशहरे में जब आऊँगा तब मैं बड़ी बहू के साथ आऊँगा और दस दिन रुकूँगा। फिर भी वो नहीं कहता है कि उसके भाई पूछते हैं कि अब वहाँ अकेली दीदी क्या कर रही हैं, अब यहीं आ जाएँ, मैं लेने आता हूँ। तो झूठ बोलता है, कहता नहीं, दीदी को तो देवर बार बार बड़ी बहू को बुलाने आते हैं, वही नहीं जाती हैं कि हम गाँव छोड़ के शहर क्या करेंगे जाके, जबकि स्थिति बिल्कुल उलट है। यानी कैसे एक ग्रामीण सम्मान, ग्रामीण समाज की व्यवस्था और उसका अपनापन, एक निठल्ला आदमी इतना अपनापन लगाव महसूस करता है, पीड़ा को अपने में समाहित कर लेता और वो कहता है कि अब मैं बड़ी बहू को नहीं जाने दूँगा, मैं बेटे की तरह उनकी सेवा करूँगा, वो मेरी माँ है, मैं कायर नहीं रहूँगा, मैं उनकी सेवा करूँगा। क्योंकि एक अकेला नौकर जो आखिरी था वो भी जब हरगोविंद को भेजती हैं तो उसके पहले वो छोड़ के चला जाता है उनके घर से।
इसका मतलब ये हुआ डॉक्टर साहब कि एक रेणु ने एक निठल्ले व्यक्ति को एक कर्मवीर के रूप में परिणत होते हुए दिखाया, बदलते हुए दिखाया।
बिल्कुल
ये इस कहानी की बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी, मैंने कहा आपसे डॉक्टर साहब कि जीवन संग्राम के कवि हैं, कथाकार हैं, उनकी कहानियों में, उपन्यासों में एक कवि जीवन, उनके पात्र, उनकी भाषा, उनके मुहावरे, उनकी लोकोक्तियाँ, उनके संवाद में एक महक है, खुशबू है, गाँव की ताजगी है, और वो अंदर से पंक्तियाँ नहीं है, वो चित्र है, वो बिंब है, प्रकृति का परिवेश, वातावरण जीवंत होकर उनकी कहानियों में आता है।
जी बिल्कुल।
और रेणु, इस रेणु की कला, रेणु का शिल्प, रेणु का सौंदर्य, रेणु की भाषा, रेणु का भाव अद्भुत है, नायाब है। इस रूप में देखें तो एक संदेश जो उन्होंने दिया है, जीवन का संदेश दिया है।
मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब ने बहुत ही स्पष्टता के साथ और जीवंतता के साथ इस संवदिया कहानी के हर पक्ष को साथियों के सामने रखा है। निश्चित रूप से इस कहानी के विषय में जो संदेह होंगे, प्रश्न होंगे और जो उसके उद्देश्य के संबंधी जिज्ञासाएं होंगी, वह डॉक्टर साहब के संवाद से पूर्ण हुआ होगा। मैं डॉक्टर साहब को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा विश्लेषण इस कहानी का प्रस्तुत किया है।
साथियों, अभी आपने फणीश्वरनाथ रेणु और उनकी कहानी संवदिया पर यह चर्चा देखी और सुनी।
इस चर्चा के उपरांत संवदिया कहानी से जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण प्रश्न और जिज्ञासाएँ थीं, उनका समाधान हुआ होगा, ऐसा मुझे विश्वास है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न और जिज्ञासा हो तो अपने साथियों से और अध्यापकों से चर्चा करें। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम किसी महत्वपूर्ण रचनाकार और उनकी रचना के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।